Hello guys, welcome to Kittu dream house. Guys, आज हम आपके साथ बात करने वाले हैं kitchen Wasting के ऊपर कि किचन वेस्ट मैं अपनी किचन में कैसे इकट्ठा करती हूँ और कैसे उसको इकट्ठा करने के बावजूद साफ़ सुथरे डस्टबिन रहते हैं। तो गाइस, ये वाला डस्टबिन जो है, ये देखिए मैंने ग्लव्स डाल लिया है। ये वाला जो डस्टबिन है ये सूखे कूड़े का है। इसमें चाहे वन वीक भी कूड़ा ना निकालें, ये बिल्कुल साफ सुथरा रहता है। इसमें कुछ भी गीला नहीं डालती हूँ। कई लोग क्या करते हैं, सब्जी बच जाती है, जैसे सब्जी कटोरी में बच गई या वैसे बच गई, वो भी डस्टबिन में डाल देते हैं और वो बहुत गंदा हो जाता है। ये मेरी सबसे बड़ा अच्छा टॉपिक है गाइस, अगर आप भी इसे फॉलो करेंगे तो सुखी रहेंगे और स्वस्थ रहेंगे, साफ सुथरी सफाई रहेगी। तो गाइस देखिए, इसमें जैसे ही मैं इसमें से कूड़ा निकालती हूँ, इसको मांज करके बाहर धूप में रख देती हूँ और जैसे ही उसको उठाती हूँ, इसमें पॉलीथीन लगा के और एक कोने में रख देती हूँ। तो ये गंदा नहीं होता गाइस। इसमें कुछ भी गीला नहीं डालते, बची सब्जी नहीं डालते, कुछ भी गीला नहीं डालते। उन सब का मैं कैसे यूज़ करती हूँ डस्टबिन का, और जो बची सब्जी है उसको सीधा टॉयलेट में डालती हूँ। ये नहीं कि गेट के बाहर घेरते हैं, उसको गंदा हो जाता है, काऊ खा लेगी, डॉग खा लेगा, ऐसा नहीं है गाइस। वो बिल्कुल नहीं खाते हैं, मुंह मारते हैं और चले जाते हैं, मच्छर मक्खी पैदा हो जाते हैं। और देखिए ये वाला कोने में मैंने डस्टबिन क्यों रखा, यहाँ चाय पत्ती पतीले में से छानते हैं और यहीं से यहीं सीधा डस्टबिन में डाल देते हैं। नहीं तो डस्टबिन इधर इधर उधर रखेंगे तो डालेंगे, छींटे पड़ेंगे, इसलिए मैं उसको उसी कोने में रखती हूँ डस्टबिन को। टू डे का ये किचन वेस्ट हमारा इकट्ठा हुआ हुआ है। जैसे ये एप्पल है, जैसे हम एप्पल खाते हैं, बनाना खाते, कुछ भी खाते हैं, कई बारी होता है कि खाया नहीं है, वो बाहर सूख गया है, तो उसको जैसे ये गोभी, बंद गोभी का पत्ता है, लहसुन प्याज के छिलके, चाय पत्ती जो भी है, फ्रूट के सब्जियों के छिलके जो निकलते हैं, आलू के छिलके हो गए, सब हो गए, जो भी है कच्ची ही इसमें डालना है, कच्चा मटेरियल इसमें डालना, पका हुआ कुछ भी नहीं डालना गाइस। फिर तो हमारी kitchen Wasting सारी खराब हो जाएगी, उसमें गंदे कीड़े हो जाएंगे और बदबू इतनी मारेगी, इतनी स्मेल होएगी कि पड़ोसियों को भी स्मेल आएगी। तो गाइस मैंने छत के ऊपर माउंटी के छत पे रखा हुआ है, जैसे माउंटी होती है ना, जो सीढ़ी के ऊपर छत होती है, उसकी छत पे मैंने ऊपर रखा हुआ है, वहां से तो स्मेल दूर दूर तक नहीं आती गाइस। और मैं जिस दिन पेटी दिखाऊंगी जहाँ पे डालती हूँ, कूड़ा इकट्ठा करती हूँ, किसी दिन दिखाऊंगी, वो मैंने पेटी में डाला हुआ है। तो गाइस देखिए ये वाला डस्टबिन भी कितना साफ सुथरा है। इसमें से जैसे kitchen Wasting मैं निकालती हूँ और इसको मांज करके लगा देती हूँ। और आप तो मैं आपको वैसे दिखा रही हूँ, पर मैं जब भी इसमें से किचन वेस्ट निकालती हूँ, टू डे के बाद मैंने पॉलीथीन निकाला है भरा हुआ, और ये खाली वाला ऐसे नहीं डालती हूँ, बट मैं आपको दिखा रही हूँ। मैं इसको मांज करके धूप में रखती हूँ, ये मेरा असूल है गाइस। मैं इसको हमेशा दोनों डस्टबिन को जब भी खाली करती हूँ उसी टाइम मांज करके बाहर धूप में रख देते हैं, सर्दी हो चाहे गर्मी हो।
तो गाइस उसके बाद पॉलीथीन लगाते हैं और इसको इस कोने में रख देते हैं। और गाइस इसके बगल में जो मैंने ये रखा हुआ है, ये जैसे स्कॉच ब्राइट, स्टील बुल, बर्तन मांजने का जो लिक्विड है, इसको भी मैंने बंद रखा हुआ है। देखिए गाइस कैसे रखा हुआ है, क्योंकि ये खुला रखेंगे कहीं होता है कोई आ गया कहेगा पास में ही डस्टबिन रखा है, और इसको ऐसे पुश करते हैं और ऐसे इसमें झाग आती है, इसको खोलने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इसीलिए मैंने बंद डिब्बा यहाँ पे रखा हुआ है। और इसको भी देखना कितना टाइम हो गया, ये भी एज it is पड़ा है। बिल्कुल साफ सुथरा रखेंगे तो सफाई रहेगी, स्वस्थ रहेंगे गाइस, गंदगी नहीं फैलेगी। गंदगी से कॉकरोच आते हैं, कॉकरोच किचन में ऐसे नहीं आते। जब कॉकरोच किचन में दिख गया तो समझ लेना गंदा है किचन, उसको सफाई की ज़रूरत है। तो गाइस अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो, लाइक शेयर सब्सक्राइब तो बनता है गाइस। और लाइक करके मेरे को कमेंट में ये बताना कि कमेंट में आपको ये बताना आपको क्या लगा अच्छा, ऊपर वाला डस्टबिन अच्छा लगा, नीचे वाला लगा, इसमें क्या टॉपिक आपको अच्छा लगा क्या नहीं लगा। और गाइस जो बेल का बटन है उसको दबा दिया करो, उसके बगल में जो आल का निशान है उसको भी पुश कर दिया करो गाइस। कोई पैसा नहीं लगता, जोर नहीं लगता गाइस, प्लीज़। मैं तो जिसका भी चैनल देखती हूँ उसको उसी टाइम सब्सक्राइब कर देती हूँ, क्या जोर लगता है।